नींबू में पहले दो वर्ष बहुत अधिक देखभाल की आवश्यकता होती है, क्योंकि छोटे पौधों में पानी का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। न पानी की कमी पड़नी चाहिए और न पानी अधिक मात्रा में होना चाहिए। पिछली दो तीन वीडियो में मैंने Phytophthora, जड़ गलन, डाई बैक के बारे में बात की है। किसान साथियों, ये वही पौधे हैं जो मैंने आपको बिल्कुल लगभग सूखे हुए दिखाए थे और अभी भी आप ये देख लीजिए, ये जो टहनी है इसकी ये सूख रही है और इसमें से आगे से बाकी फुटान चल पड़ी है। ये देखिए, कई टहनियाँ हैं जो सूख रही हैं, मैंने नहीं काटी थी, ये देखिए, लेकिन इसमें अभी भी ये फुटान नीचे से भी शुरू हो गई, ऊपर से भी शुरू हो गई, स्वयं देख लीजिए। इनमें मैंने बताया था कि क्या-क्या कार्य करना है। जो पहली ड्रिंचिंग थी वो पौधे की जड़ में होनी थी, आपको ये बहुत अच्छी तरह ध्यान रखना है। आज का जो मुख्य विषय है वो यही है कि दो साल तक नींबू के पौधों में आपको किस प्रकार देख रेख करनी है और क्या अधिकतर रोग आएगा। जो सबसे बड़ा रोग है वो होता है जड़ गलन का। मेरे को बहुत फ़ोन आते हैं और मैसेज आते हैं कि हमारे पौधे इस तरह से हो रहे हैं, तो मैं समझ जाता हूं कि इनको जड़ गलन का रोग है। किसान साथियों, वैसे तो मैंने अपनी वीडियो में बता दिया है, आज फिर मैं ये बता रहा हूं कि उससे आगे क्या कार्य करना है और आपको जब ये दिखाई दे, इसकी पहचान करें तो आपको किस प्रकार कार्य शुरू करना है। इसकी पहचान सबसे पहले ये होती है कि जैसे ये टहनी सूखी हुई है, इसके पत्ते यहाँ से पीले होने शुरू हो जाएंगे। जब पत्ते पीले शुरू होंगे तो धीरे-धीरे वो गिरने लगते हैं और टहनी ऊपर से सूखने लगती है, इस प्रकार हो जाती है जैसी ये टहनी है। पौधे लगभग गंजा हो जाता है तो आपको जैसे ही पत्ते पीले होकर ऐसे में देखिए, जो सर्दी शुरू होती है, सर्दी के कारण भी पत्ते होते हैं, गिरते हैं, वो पौधे मैच्योर हो जाते हैं। ये भी पत्ते गिरेंगे लेकिन इनका समय आएगा तब। जब नई फुटान होनी होती है, अगर तब भी पत्ते गिर रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि आपके पौधे में जड़ गलन है। अब इसमें सबसे पहले आपको क्या कार्य करना है, जैसा मैंने बताया था कि ये मेरा पौधा है जो सितंबर 2020 में लगाया था, ये साई सरबती का पौधा है और इन लगभग मेरे सात आठ पौधों में ये रोग आया था। ये देखिए, यहाँ से इस प्रकार गंजा हो गया था, ये देखिए, और अब सारी नई फुटान चल रही है, स्वयं देख लीजिए। ये देखिए, ये टहनी यहाँ से चली थी, ये आधी सूख गई है। इसका क्या करना है इसको भी मैं बताऊंगा।
तो इसमें आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको एक गड्ढा बनाना है हल्का सा। ध्यान ये रहे जड़ नहीं कटनी चाहिए, या तो गड्ढा बनाइए या थोड़ी थोड़ी इस प्रकार ये मिट्टी हटा लीजिए। और यहाँ पर बोर्डो मिश्रण जो मैंने बताया था, एक किलो नीला थोथा कॉपर सल्फेट पीस लीजिए अच्छी तरह से, एक प्लास्टिक की बाल्टी में रात भर पाँच लीटर पानी में मिला कर रखिए। और एक किलो चूना बुझा हुआ हो या बिना बुझा हुआ हो, रात भर भिगो कर रख लीजिए पाँच लीटर पानी में प्लास्टिक की बाल्टी में। सुबह दोनों को मिलाइए, मिलाते समय उन्हें चलाना बहुत ज़रूरी है। ये आपका दस लीटर तैयार हो गया, इसमें 140 लीटर पानी और मिलाइए, ये तैयार हो गया आपका बोर्डो मिश्रण। इस मिश्रण को आप पौधे की उम्र के अनुसार एक साल के पौधे में आप एक लीटर डाल सकते हैं, उससे बड़ा हो तो दो लीटर डाल सकते हैं पहली ड्रिंचिंग। पहली बार एक लीटर डालिए, जब वो अच्छी तरह हो जाए, उसमें से नीचे चला जाए, दूसरी लीटर डालिए। उसके बाद फिर मिट्टी कर दीजिए और एक महीने बाद इसकी मात्रा आधी कर दीजिए। बच जाता है तो आप इसमें पानी मिलाकर इसका एक स्प्रे भी कर सकते हैं। ड्रिंचिंग के बाद आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो इसकी कैनोपी है, आप देखिए कैनोपी जहाँ तक इस शाखाएं फैली हुई हैं और ये मैंने जो ये मल्चिंग की हुई है वहाँ तक नमी बनी रहनी चाहिए। नमी का अर्थ है पानी नहीं दिखाई देना चाहिए, लेकिन अगर पत्ते हटाकर देखोगे तो ये देखिए ये हल्की नमी बनी हुई है इसमें, ये बहुत ज़रूरी है। जैसे ही पंद्रह दिन होंगे उसके बाद आपको इनमें एक परिवर्तन दिखाई देना शुरू हो जाएगा, पत्ते निकलने शुरू हो जाएंगे और एक माह आते आते आपको इसका असर दिखाई देगा। उसके बाद आपको एक बार फिर करनी है और ये मल्चिंग अवश्य करें। मल्चिंग का अर्थ होता है कि पौधे की कैनोपी के नीचे घास फूस पहले साफ कर लें और जो भी पत्ते पड़े हों आपके पास, कोई भी पत्ते हों, इस तरह का घास फूस हो,
डाली हो, आपके पास जो गन्ने की पत्तियां होती हैं वो हो, या सरसों की तूड़ी हो, कोई भी चीज़ यहाँ पर अवश्य बिछाएं। किसान साथियों, इसके दो फायदे हैं।
एक तो ये है कि धूप नीचे नहीं जाती और जो जीवाणु होते हैं उन्हें कार्य करने में आसानी होती है, और दूसरा होता है कि आपको कम पानी की आवश्यकता पड़ती है। उन स्थानों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है जहां पर पानी की कमी होती है।
जैसे ही दूसरी ड्रिंचिंग करेंगे, जो मैंने अभी एक सप्ताह पहले की थी, तो आप देखना कितना आश्चर्यजनक बदलाव आएगा पौधों में। आप इस चीज़ को ध्यान से देखिए, मैंने इसको सफाई करवाई है, यहाँ पर पत्ते डाल दिए हैं और ये ड्रिप है, पौधे से लगभग एक फीट से ज़्यादा दूर है, एक ड्रिपर ये है और पूरे पौधे में नमी आई हुई है। अब जब पौधा अपनी जो अवस्था में आ जाए, आपको लगा कि हाँ ये देखिए ठीक हो गया, तो आपको अब ये कार्य करना है कि ये सूखी टहनी लीजिए जो सूखी हुई है, जहाँ इसका जुड़ान है वहाँ से इसको कट कर दीजिए। पहले वहीं करना है, ये ध्यान रखना है, जब पौधे में पत्तियाँ आ जाएं तभी करना है, पहले करेंगे तो और भी टहनियाँ सूखती चली जाएगी। ये देखिए जैसे मेरी ये है, यहाँ पर बड़े ध्यान से ये देखिए, ये वाला पोर्शन मैंने काट दिया, इसको मैं काट दिया। ये देखिए यहाँ पर ये, ये मैंने कट कर दिया, इसको कट करना, कुछ नहीं करना। किसान साथियों, एक और मैं निवेदन करूंगा कि नींबू में काम करते समय थोड़ा ग्लव्स ज़रूर पहने। मेरे हाथ में तो बहुत कांटे लगते हैं और इससे समस्या कभी-कभी बड़ी भयंकर समस्या आ जाती है कि आपको सेप्टिक तक भी हो सकता है। तो ये कार्य करिए और आप देखना आपके पौधे कितने अच्छे हो जाएंगे। ये देखिए, इस टहनी को बहुत ध्यान से देखना है कि इस टहनी में यहाँ पर फुटान हुई है, ये देखिए ये फुटान हुई है यहाँ पर, कितनी बड़ी हो गई है इसकी टहनी, और इसको हम कट कर देंगे। ये हमारे लिए बेकार।
तो किसान साथियों,
साथियों, आपको ये ध्यान रखना है कि आपके पौधे में क्या परिवर्तन हो रहा है। आपको एक और आश्चर्य की बात बताता हूँ। ये मेरे कितने भी पत्ते देखिए जो नए निकल रहे हैं, किसी को भी देखिए, किसी में कोई भी रोग नहीं है, कोई लीफ माइनर नहीं है, कोई थ्रिप्स नहीं है, कोई इसमें आपको नींबू की तितली नहीं है, कोई कैंकर नहीं है। इसका कारण ये है कि अब तक इस पर मैंने दो बार, एक मैंने स्प्रे किया था जो मैंने अपना पत्तियों का रस बनाया था, जिसकी एक वीडियो भी है जिसका बायोफोलियर केयर जो डॉक्टर राजन लेबोरेटरी से मंगाया था, पाँच एम एल प्रति लीटर का स्प्रे किया था, अभी तक नहीं किया है और इस बात को अब लगभग बीस दिन से ज़्यादा हो चुके हैं।
दूसरी बार मैंने इसमें
मैंने एक भी इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड इस पर नहीं लगाया है। परिणाम आप लोगों के सामने है। तो किसान साथियों, अगर आप अपने नींबू में अच्छी तरह इस प्रकार देखभाल करेंगे तो बीमारी नहीं होगी। नींबू का सबसे खतरनाक और जो गुट्टी वाले पौधे हैं, जिन्हें कोलकाता पत्ती कहते हैं, या जो गुट्टी वाले पौधे हैं जिनमें प्राइमरी जड़ें नहीं होती, टैप रूट नहीं होती, उनमें ये बीमारी अवश्य आती है। एक बात और, मैं दो बार ये अनुशंसा करता हूँ कि एक इंसेक्ट इंसेक्टिसाइड्स कोई भी, जैसे क्लोरोपाइरीफास।
50% वाली हो तो एक एम एल प्रति लीटर और 20% वाली हो तो दो एम एल प्रति लीटर। और एक आती है थायोफेनेट मिथाइल, किसी अच्छी कंपनी की लें, जैसे गोदरेज की लें, बायोस्टेड की लें या इफ्को की लें, उसका दो ग्राम प्रति लीटर, उसकी ड्रिंचिंग साल में दो बार, एक बरसात से पहले और एक सर्दियों के बाद अवश्य करें, तो आपके पौधों में कभी इस तरह की समस्या नहीं होगी। जो भाई जैविक करते हैं उनके लिए बायो रूट केयर मिलता है डॉक्टर राजन लेबोरेटरी के यहाँ पे एक बायो रूट केयर, आप उसको भी कर सकते हैं पाँच एम एल प्रति लीटर के हिसाब से। किसान साथियों, ये थी मेरी लगभग अंतिम प्रस्तुति Phytophthora छोटे पौधों की देखभाल पर। आज मैंने आपको जो बातें बताई हैं कि उनको मल्चिंग अवश्य कीजिए। देखिए, ये मेरे पास जो जितना भी घास फूस निकलता है मैं सबको आसपास करा, इकट्ठा करा लेता हूँ और जब वो सूख जाता है तो उसको इस प्रकार ढक देता हूँ और पौधों में मुझे अधिक पानी की आवश्यकता नहीं है। देखिए, इसमें तीन दिन हो गए, कितनी अच्छी नमी है पानी की, तो नमी आएगी। और ये पौधे देखिए पूरे रिवाइवल के मोड पे हैं, ये देखिए सारे। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।